हेलो फ्रेंड्स, क्या आपकी अंडेदानी के अंदर गांठ है और अब आपको ये डर लग रहा है कि कहीं आपकी अंडेदानी निकाल दी जाएगी? तो मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको ये बताने जा रही हूँ कि यदि अंडेदानी के अंदर गांठ हो जाए तो अंडेदानी निकालने की ज़रूरत होती है या नहीं होती है, क्या अंडेदानी को बचाया जा सकता है? तो ये बहुत बड़ा मिथ है कि यदि अंडेदानी में गांठ है या बच्चेदानी में गांठ है तो उसे निकाल देना ही एक इलाज है। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये बिल्कुल मिथ है। जब भी किसी प्रकार की गांठ होती है तो पहले उसको इवेल्युएट किया जाता है कि किस प्रकार की गांठ है। एक हमने पहले वीडियो बनाया जिसमें ये बताया गया है कि ओवेरियन कैंसर की संभावना को कैसे पता लगाया जाता है, यानी कि अगर आपको अंडेदानी के अंदर गांठ है तो उसमें कैंसर की कितनी संभावना है। वो कुछ ट्यूमर मार्कर टेस्ट होते हैं और कुछ सीटी स्कैन या एमआरआई होता है, उससे हमें काफ़ी हद तक पता लग जाता है कि उसमें कैंसर है या नहीं है। और यदि गांठ में कैंसर की संभावनाएं ना के बराबर हैं तो फिर ओवरी को निकालने की ज़रूरत नहीं होती है। यानी कि यदि ओवेरियन सिस्ट है, एंडोमेट्रियोसिस है या छोटी म्यूसिनस एडिनोमा या ऐसी कोई डर्मोइड सिस्ट है जिसमें कैंसर की संभावनाएं नहीं हैं तो फिर ओवरी को निकालने की ज़रूरत नहीं होती है। ओवरी को 100% बचाया जा सकता है। ओवरी को बचाना भी ज़रूरी होता है। हम बहुत जल्दी से रिकमेंड नहीं करते कि आप ओवरी निकलवा लीजिए। Even in the post menopausal ladies, यानी कि जब आपका महीना चला जाता है तब भी हम ओवरीज निकालने की सलाह नहीं देते हैं, क्योंकि ओवरीज के अंदर हार्मोन्स बनते हैं और हार्मोन हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। और जिन महिलाओं की अंडेदानी निकाल दी जाती है उनको कार्डियक अरेस्ट आने की संभावनाएं 10% तक बढ़ जाती हैं। इसलिए जहाँ तक हो सके आप अपनी अंडेदानी को बचा कर रखिए। कभी भी जल्दी से कंसेंट मत दीजिए कि भी अंडेदानी निकाल दी जाए। जब भी आपको डॉक्टर बताते हैं तो पहले आप समझ लीजिए कि एग्जैक्टली आपको प्रॉब्लम क्या है, उसके फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, क्या ऐसी स्थिति है कि अंडेदानी को बचाया जा सकता है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम डॉक्टर को ऐसा बोलते हैं कि साहब डॉक्टर साहब इसमें आज जो इलाज करें वो 100% कर दीजिए, इसके बाद इसमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो डॉक्टर भी ऐसी कभी भी गारंटी नहीं ले सकते कि किसी ऑर्गन के अंदर दोबारा कोई बीमारी नहीं होगी। एक ही स्थिति ऐसी होती है कि यदि हमने ओवरी ही निकाल दी और वो ऑर्गन ही नहीं है तो उसमें किसी प्रकार की बीमारी हो ही नहीं सकती। That is the only guarantee. But इस तरीके की गारंटी आप अपने डॉक्टर से ना मांगें, क्योंकि वो आपको नुकसान होगा। क्योंकि अगर अंडेदानी आपके पास रहती है तो डेफिनेटली आपको लाइफ लॉन्ग उससे हार्मोन्स मिलते हैं जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, आपके हार्ट को प्रोटेक्ट करते हैं, आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं, बहुत सारी जगह आपके जॉइंट्स को, बोन्स को, मसल्स को, सब जगह एस्ट्रोजन हार्मोन की रिक्वायरमेंट होती है, सबकी ग्रोथ होती है। और अगर एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल डाउन हो जाता है तो कार्डियक अरेस्ट आने की संभावनाएं बढ़ जाती है, झुर्रियाँ बढ़ जाती है, त्वचा का ग्लिसनिंग ग्लिसनिंगनेस चला जाता है, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है, विटामिन डी की कमी हो जाती है, तो बहुत सारे नुकसान होते हैं। इसलिए जहाँ तक हो सके अंडेदानी निकालने की कंसेंट अपने को नहीं देनी होती है। हो सकता है कि ओवेरियन सिस्ट आज हमने निकाली और दोबारा भी बन जाए, तो हो सकता है हमें दोबारा ऑपरेट करना पड़े, वो एक अलग बात है। लेकिन ये सोचकर कि क्या मुझे दोबारा ऑपरेट होना पड़ सकता है? और हम उस ये सोचकर अंडेदानी को निकलवाने की कंसेंट देते हैं तो वो गलत है, क्योंकि ऐसे तो हमारे शरीर में किडनी भी है, लीवर भी है, इंटेस्टाइन भी है, बीमारियां तो सब में हो सकती है। तो ये सोचकर हम सारे ऑर्गन तो नहीं निकलवा सकते। आज हमें बोले कि किडनी के अंदर cyst है और दोबारा भी किडनी के अंदर ऑपरेट करने के बाद cyst हो सकती है, तो क्या हम किडनी निकालने की कंसेंट देंगे? बिल्कुल नहीं देंगे, क्योंकि हमें लगता है कि किडनी बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, उसे नहीं निकलवाना चाहिए। इसी तरीके से अंडेदानी के अंदर cyst हो जाए चाहे बच्चेदानी के अंदर गांठ हो जाए, जल्दी से हमें निकालनी नहीं चाहिए जब तक कि उसका बिना निकाले इलाज संभव है। और ये बिल्कुल तथ्य है, सच है कि अंडेदानी की गांठ को निकालकर अंडेदानी को बचाया जा सकता है जब तक कि उसमें कैंसर नहीं है। अगर कैंसर होता है तो डेफिनेटली दोनों तरफ की अंडेदानी निकालनी पड़ सकती है, बच्चेदानी भी निकालनी पड़ सकती है, क्योंकि जान बचाना ज़्यादा ज़रूरी है अंडेदानी बचाने से। लेकिन अगर अंडेदानी में नॉन कैंसर गांठ है तो डेफिनेटली अंडेदानी बचाई जा सकती है। मैं Dr Sushila Saini आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।